हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। आज है इक्कीस अगस्त दो हज़ार तेईस और आज के बारह इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। चलिए फिर शुरू करते हैं पहले अपडेट के साथ। तो रही पहली अपडेट, हिमाचल को जो चाहिए वह मिलेगा नड्डा। शिमला सिरमौर में लिया नुकसान का जायजा, सांत्वना देने पहुंचे बिलासपुर। आज खाते में आएंगे दो सौ करोड़। शिमला के समर हिल स्थित शिव बाबड़ी क्षेत्र का जायजा लेते भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा। तो यहाँ पे जो है भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष व राज्यसभा सांसद जगत प्रकाश नड्डा ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में आई प्राकृतिक आपदा से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व्यवस्थित और चिंतित हैं। पीएम मोदी पूरी ताकत से सहयोग करेंगे, कोई कमी नहीं आने देंगे। हिमाचल को जो चाहिए वह मिलेगा, वह इस बात की गारंटी देते हैं। नेक्स्ट अपडेट ये रही, देश इतिहास रचने को तैयार। तेईस को शाम छः बजकर चार मिनट पे जो है चंद्रयान तीन की लैंडिंग। चांद के करीब पच्चीस किलोमीटर गुणा एक सौ चौंतीस किलोमीटर की परिधि में पहुंचा। सॉफ्ट लैंडिंग में सत्रह मिनट की देरी। चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा लैंडर विक्रम। शाम पाँच पैंतालीस पे पावर डिसेंट, दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग इसलिए तो ये पूरी आप यहाँ पे देख सकते हो। लैंडिंग का होगा संजीव प्रसारण। हमारी आकांक्षा मील के पत्थर तक पहुंची इसरो। रूस को झटका, चांद की सतह से टकराकर नष्ट हुआ लूना पच्चीस। सोमवार को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरना था, पहले ही नियंत्रण से बाहर हो गया। इसरो ने कहा दुर्भाग्यपूर्ण। नेक्स्ट अपडेट ये रही, प्रभावित परिवारों को नहीं मिला ठिकाना, मुख्यमंत्री से मिलेंगे। अस्थायी आवास आवंटन का मामला एक दूसरे पर टाल रहे निगम प्रशासन। कृष्णानगर में कटवाए खतरनाक पेड़। तो राजधानी के कृष्णानगर में भूस्खलन और दरारें आने से बेघर हुए परिवारों को नगर निगम की ओर से अस्थायी आवास आवंटित नहीं हो पाए हैं। इन लोगों को अभी भी राहत शिविरों में रहना पड़ रहा है। उधर लोगों का सब्र अब टूटने लगा है। पार्षद ने कहा कि इस मामले पर अब जो है सोमवार को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से मिलकर शिकायत की जाएगी। बड़े वाहनों के लिए नहीं खुलेगी बालूगंज अपर समरहिल सड़क। नेक्स्ट अपडेट ये रही, मौसम साफ होने तक स्कूलों में ऑनलाइन लगाई जाएंगी कक्षाएं। छात्र अभिभावक मंच ने प्रदेश सरकार से की मांग, निजी स्कूलों में आज से लगेंगी नियमित कक्षाएं। छात्र अभिभावक मंच ने प्रदेश सरकार से मौसम पूरी तरह ठीक ना होने तक स्कूलों में ऑनलाइन कक्षाएं लगाने की मांग की है। मंच का मानना है कि खराब मौसम में कोई भी हादसा हो सकता है। ऐसे में विद्यार्थियों को स्कूल भेजना खतरे से खाली नहीं है। स्कूलों और अन्य शिक्षण संस्थानों की ओर से जाने वाली सड़कें बंद हैं। सड़कों के टूटने से यातायात सुविधा बुरी तरह प्रभावित है। मंच के सह संयोजक ने बताया कि स्कूलों के इर्द गिर्द भवन खतरे की जद में हैं और गिरने के कगार पर हैं। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट अपडेट ये रही, इक्कीस बांधों से मानकों के हिसाब से नहीं छोड़ा पानी, होगी कार्रवाई। मुख्य सचिव ने नुकसान की विस्तृत रिपोर्ट मांगी। सरकार ने पाया कि राज्य के तेईस बांधों में से इक्कीस ने सुरक्षा मानदंडों का उल्लंघन किया है। मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना ने बताया कि कम से कम इक्कीस बांधों ने सुरक्षा मानदंडों का पालन नहीं किया है और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा कि अधिकारियों को बांधों से हुए नुकसान पर विस्तृत रिपोर्ट तैयार करने के निर्देश जारी कर दिए गए हैं।
नेक्स्ट अपडेट ये रही, आपदा से पर्यटन उद्योग को 600 करोड़ का नुकसान, सैलानी नहीं कर रहे हिमाचल का रुख, सड़क रेल वायु यातायात प्रभावित होने से पटरी से उतरा पर्यटन कारोबार। पर्यटन कारोबारियों को राहत दे सरकार, कोरोना के बाद सबसे ज़्यादा नुकसान, सबसे पहले यातायात करे बहाल, ये यहाँ पे कहना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, मणिमहेश यात्रा हेली टैक्सी का किराया हो सकता है महंगा। नेक्स्ट अपडेट ये रही, रक्षाबंधन के दिन मणिमहेश यात्रा शुरू होने के आसार, प्रशासन ने पूरे किए प्रबंध, पड़ावों में ड्यूटी पड़ावों में ड्यूटी देने वाले अधिकारियों और कर्मचारियों की भी सूची तैयार, श्रद्धालुओं को मिलेंगी सुविधाएं, यात्रा के लिए हम तैयार। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, वर्ल्ड कप मैचों में हरी भरी दिखेगी धर्मशाला मैदान की आउटफील्ड, एचपीसीए के क्रिकेट स्टेडियम में डाला जाएगा बरमूडा घास का बीज, खाद का भी किया जाएगा छिड़काव, इसी सप्ताह शुरू होगा काम। नेक्स्ट अपडेट ये रही, जीएनएम कोर्स के इकतालीस आवेदन रद्द, तीन वर्षीय GNM general nursing and midwifery course के लिए प्रदेश भर में एक हज़ार दो सौ तिरसठ अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, उनमें से चालीस अयोग्य अभ्यर्थियों के आवेदन जो है रद्द कर दिए गए हैं। नेक्स्ट अपडेट ये रही, अब 22 अगस्त से शुरू होंगी एसपीयू की सेमेस्टर परीक्षाएं। बात हो रही है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी की, तो यहाँ पे 22 अगस्त से जो है इनकी परीक्षाएं स्टार्ट होंगी। इसके लिए विश्वविद्यालय ने नई डेट शीट भी जारी कर दी है। इस डेट शीट के मुताबिक परीक्षाएं 22 अगस्त से सितंबर तक चलेंगी। सेकंड सेमेस्टर रेगुलर और फर्स्ट सेमेस्टर री अपीयर की परीक्षाओं के लिए रिवाइज्ड डेट शीट जारी की गई है। ओके, तो ये आप पूरा देख लीजिएगा और इसका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट ये रही, दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स की 311 सीटों के लिए आज ऑन द स्पॉट मिलेगा प्रवेश। प्रथम वर्षीय डिप्लोमा कोर्स की दो सौ पैंसठ सीटों के लिए कल होगी काउंसलिंग। किस संस्थान में किस कोर्स की कितनी सीटें हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हो। प्रदेश भर में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए रिक्त पड़ी हैं एक सौ तीस सीटें। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग को नहीं मिल रहे अभ्यर्थी। तो यही दोस्तों आज की इंपॉर्टेंट अपडेट्स। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.